अभी रॉ में तो पता ही है हमको कि कैसे ब्रॉक लेसनर बहुत बुरी तरीके से बेकाबू हो गए थे, तो उसकी एक फैन कैम वाली फुटेज आप लोग देख सकते हो। ये हमको कैमरे में पता नहीं चला था, लेकिन लिटरली इतनी तगड़ी तरीके से चेज किया था ब्रॉक लेसनर ने ऑफिशियल्स को, जो कि उनके आसपास आके कोडी रोड्स को बचाने की या फिर जो भी कोशिश कर रहे थे। तो ये देख के लगता है भाई जब ब्रॉक लेसनर अपने बीस्ट वाले मोड में आते तो बिल्कुल आपने बहुत मूवमेंट्स में देखा भी होगा कि ब्रॉक लेसनर इतनी जान लगा देते हैं कि कभी कभी उनके ऊपर ही भारी पड़ जाता है वो, क्योंकि फिर वो अपने आप को कंट्रोल नहीं कर पाते। तो ये तो भाई देख पता चलता है कि बीस्ट वाले कैरेक्टर में आके चेंज तो आता है ब्रॉक लेसनर में, और यही कैरेक्टर में उनको रहना भी चाहिए। Okay, hello chatters, my name is Rohit and you are watching Wrestle Chatter. Welcome है गाइस आपका वॉइस ऑफ रेसलिंग के एक और नए एपिसोड में। और गाइस आज जो हम शुरुआत करते हैं इस वीडियो की वो है फायर विंस मैकमैन से। ये चीज गाइस बहुत ज्यादा ट्रेंड कर रही है सोशल मीडिया पे इस समय। मैंने आपको कल वाली वीडियो के अंदर तो बताया था, लेकिन अब से मामला बहुत ज्यादा अलग हो चुका है। बम्प के शो पर आप देख सकते हो फायर विंस मैकमैन को इतना ज्यादा जो यूजर्स हैं जो यूट्यूब वगैरह देख रहे थे उस समय लाइव स्ट्रीम में, उन्होंने कितना ज्यादा स्पैम किया। इवन डब्ल्यू डब्ल्यू के शो के ऊपर भी ये जो चैंट्स है वो भी लगने शुरू हो गए हैं। तो मतलब अभी फैंस ऐसा बोल रहे हैं तो मुझे लगता तो नहीं है कि ग्राउंड लेवल पर इसका कोई असर पड़ने वाला, लेकिन फैंस बहुत ज़्यादा नाराज़ हैं कि विंस मैकमैन वापस आ गए हैं। अब फायर विंस मैकमैन इसलिए भी कह सकते हैं क्योंकि आपको पता ही है जो डब्ल्यू डब्ल्यू कंपनी वो बिकने वाला सीन है, तो ऐसा भी नहीं कि विंस मैकमैन सब कुछ ओन करते हैं फिर कंट्रोल करते हैं। तो ऐसे में अब मुझे लगता तो नहीं इसका कुछ होगा, लेकिन फैंस का गुस्सा यहाँ पर साफ नजर आ रहा है। मुझे इससे फर्क नहीं पड़ता कि फैंस क्या कर रहे हैं, लेकिन हाँ इससे जरूर पड़ता है कि अगर विंस मैकमैन के होने की वजह से कुछ अच्छे स्टार्स ये कहते हैं कि वो कंपनी के साथ अब काम नहीं करना चाहेंगे फिर रिलीज हो जाएंगे, तो वो थोड़ी प्रॉब्लम वाली बात है। और ऐसा भी नहीं कि उनका पॉइंट वैलिड नहीं है, बहुत सारी चीजें ऐसी होती हैं विंस मैकमैन के अंडर में जो कि सुपरस्टार्स को सेटिस्फाई नहीं कर पाती। फिर बंदा जब अपने काम से खुश नहीं तो फिर वो काम करके करेगा क्या। इसके ऊपर आपका ओपिनियन क्या है मुझे आप लोग कमेंट सेक्शन में बता सकते हो। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ। और डोमिनिक मिस्टीरियो जो कि एक बिगड़ी हुई औलाद है अपने बाप की, उन्होंने क्या किया रिसेंटली, वो इंटरव्यू पे आते हैं और रिंगर रेसलिंग शो पर वो आए थे और यहाँ पे उन्होंने बात करी अपने रेसलमेनिया वाले सीन के बारे में। वो क्या, उन्होंने तो अपनी सिस्टर को भी नहीं छोड़ा, वो ये कहते हैं कि अभी तो मुझे और ज्यादा टॉर्चर करना है अपनी फैमिली को, मुझे वो करने का मौका मिलेगा तो मुझे बहुत मजा आएगा। उन्होंने उस, उस, उस इंसिडेंट के बारे में बात करी जो अलिया रिंग साइड पर होती है, और वो उन्होंने कहा कि मैंने अलिया को देखा कि उसके हाथ में ड्रिंक है, पानी पड़ा हुआ है, लेकिन जब मैंने देखा कि वो कम है उससे तो मेरा कुछ होने भी नहीं वाला, तो चलो इसका जो बेटर यूज है वो ये करते हैं कि वो फेंक देते हैं अलिया के मुंह पे। और मुझे ऐसा लग ही रहा था उसको देख के कि शायद ये पहले से स्टेज नहीं है, ये प्लान नहीं है, क्योंकि जिस तरीके से अलिया का रिएक्शन आया था इंस्टेंट, वो पता लग रहा था उनकी शक्ल देख के कि भैया उनके ऊपर ऐसा कुछ है जो कि पहले से प्लान नहीं था। लेकिन हाँ जिस तरीके से अलिया लेके आए थे फिर लग भी रहा था कि शायद पहले से प्लान्ड है, बट हाँ डोमिनिक तो ये बता रहे हैं कि वो प्लान नहीं था और अपनी सिस्टर को भी डम ऐस करके उन्होंने कॉल किया है। तो मिस्टीरियो की इस खानदान में डोमिनिक मिस्टीरियो को तो भैया हमेशा याद रखेंगे, और जो कैरेक्टर वर्क कर रहे हैं डोमिनिक मिस्टीरियो वो भी कमाल का है। शुरुआत में जब डोमिनिक आए थे अपने पापा के साथ अच्छे भले बन के, कोई इमेजिन भी नहीं कर सकता था कि डोमिनिक मिस्टीरियो का कैरेक्टर जो है यहां पर आ सकता है। Sheamus Drew McIntyre versus Gunther match हुआ था इंटरकॉन्टिनेंटल चैंपियनशिप के लिए, गुंथर ने चैंपियनशिप को सक्सेसफुली रिटेन भी कर लिया। शेमस ने गाइस अपने ट्विटर पर इसके बारे में रिएक्ट किया है, जहां वो बता रहे हैं कि कैसे दोनों सुपरस्टार्स के हालात हैं उस मैच के बाद। शेमस की चेस्ट अगर आप देखो तो भाई वो तो लाल हुई पड़ी है, क्योंकि बजा के जो गुंथर और मैकेंटायर ने यहाँ पे चॉप्स बजाए। इवन यहाँ पे जो कैप्शन है वो भी लिखते हैं still wanna smash his stupid face, मतलब वो बता रहे हैं कि भैया साथ में तो वो भले ही हैं हैश टैग बैंगर मेनिया, लेकिन अभी भी ड्रू मैकेंटायर को बजाना जरूर चाहेंगे। ये देख के बहुत अच्छा लगता है कि भैया जब दो सुपरस्टार इतने अच्छे फ्रेंड्स और वो सेम फ्यूड के अंदर इन्वॉल्व है, क्योंकि फिर वो बेस्ट एक, एक, एक दूसरे से निकलवा के ला पाते हैं। और इसी वजह से हम लोगों ने मैच भी देखा Gunther versus Sheamus versus McIntyre का। और गाइस मैं आपको बताता हूँ कि Wrestlemania 39 के जो सारे मैचेस की रेटिंग है, किस मैच को हमने कितनी रेटिंग दी है, उसका जो एपिसोड है वो ऑलरेडी आ चुका है Spotify के ऊपर, पॉडकास्ट के ऊपर, सारे प्लेटफॉर्म्स के ऊपर। लिंक आपका उसका डिस्क्रिप्शन में असली अखाड़ा का, जाके सुनना। हर मैच को हमने कितना रेट किया है, हर प्रीमियम लाइव इवेंट के बाद हम लोग करते हैं तो वो कर दिया। अभी अभी एक घंटे पहले डाला तो जाके आप लोग उससे सुन सकते हो। फिर वापस में जाके बताना कि आपकी रेटिंग भी कितनी थी। अगली स्टोरी की तरफ गाइस हम लोग चलते हैं और ये जुड़ी है द बीस्ट ब्रॉक लेसनर से। रिसेंटली डैनियल कॉर्मियर के साथ इंटरव्यू में थे, I think WrestleMania से पहले, I think हाँ रेसलमेनिया से पहले का ही है। और यहाँ पे ब्रॉक लेसनर ने अपने बच्चों के बारे में बताया कि क्या वो रेसलिंग को लेकर इंटरेस्टेड है, क्या वो रेसलिंग में आना चाहेंगे। तो उन्होंने कहा कि नहीं, जो मेरे बच्चे हैं वो इस चीज़ से बिल्कुल ही ज़्यादा दूर है। और ब्रॉक लेसनर फिर ये भी बताते हैं कि अच्छा ही है वो दूर है, क्योंकि मैं दोबारा से रेसलिंग रूम में अपने आने वाले साल नहीं बिता सकता था। ये अच्छा ही है देखे कि वो चला काम कर रहा है, उसमें फिर मुझे भी इंटरेस्ट आता है। एक बहुत टाइम पहले मैंने वीडियो बनाई थी और वो गलत है, क्योंकि ब्रॉक लेसनर का वो कोई बेटा नहीं है, क्योंकि वो जो एक रूमर्ड ब्रॉक लेसनर का बेटा बाद में वो समझ में आया था, लेकिन एक्चुअल में ब्रॉक लेसनर के जो सारे बेटे हैं या फिर जो भी बेटियां हैं वो अलग अलग चीज़ों में लगे हुए हैं। ब्रॉक लेसनर का इसमें कोई खास इंटरेस्ट है नहीं। और गाइस ब्रॉक लेसनर रिलेटेड एक बात और कर लेते हैं उनके लुक के बारे में, क्योंकि उनका जो बीस्ट वाला लुक है वो चेंज हो गया है। तो सवाल ये है, नहीं बीस्ट वाला कैरेक्टर आ गया है वापस, तो सवाल ये है कि क्या ब्रॉक लेसनर के लुक में भी चेंज होगा? वेल, मुझे ऐसा नहीं लगता कि ये होने वाला है। इसके पीछे सिंपल सा रीजन ये है कि मुझे पर्सनली देख के ऐसा लगता है ब्रॉक लेसनर को कि वो अपने इस वाले लुक को ज़्यादा एंजॉय करते हैं, जबकि जो पहले वाला लुक था वो ब्रॉक लेसनर डब्ल्यू डब्ल्यू के कैरेक्टर के लिए करते थे। तो इसलिए जब वो डब्ल्यू डब्ल्यू से गायब है तो जिस लुक को पसंद करते हैं वही उन्होंने रखा, और डब्ल्यू डब्ल्यू ने वैसे भी फेस करने का सोचा होगा ब्रॉक लेसनर को, तो वो उसी लुक के साथ आ गए। वैसे मुझे लगता नहीं कि ऐसा कोई खास फर्क पड़ता है कि ब्रॉक लेसनर का लुक क्या है। अगर जो काम उन्होंने मंडे नाइट रॉ में किया कोडी रोड्स के साथ वैसे ही वो करना कंटिन्यू करे तो मेरे ख्याल से ये वाला लुक जो है वो और अच्छा लग सकता है पुराने वाले बीस्ट के लुक से भी। लेकिन अभी हमको इस वजह से इतना फेमिलियर नहीं है इसके साथ, क्योंकि ये फेस वाला है तो ऐसा लगता है ब्रॉक लेसनर तो लुच्चू पुच्ची होगा, लेकिन हाँ अभी ब्रॉक लेसनर बहुत बहुत ज़्यादा डिफरेंट है। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ, और डब्ल्यू डब्ल्यू पीकॉक का जो आता है यूएसए में, जहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू आती है, वहाँ पर जो व्यूअरशिप है, वहाँ पर जो नंबर्स हैं रेसलमेनिया में वो काफ़ी ज़्यादा बढ़ गए हैं। और ये डब्ल्यू डब्ल्यू डेफिनेटली अपनी जो क्वार्टर कॉल होती है उसमें बताने वाली है। जो 29% है वो तो जो परसेंटेज है वो बड़ा है आवर्स में कि कितने टाइम शोज पे शोज को देखा गया है पीकॉक के ऊपर, और 32% जो है व्यूअरशिप के नंबर में इंक्रीज हुआ है। तो ये नंबर्स अच्छे हैं और वैसे एक्सपेक्टेड भी था कि ये होगा, क्योंकि रेसलमेनिया के अराउंड डब्ल्यू डब्ल्यू को ऐसे जो नंबर्स हैं उसमें स्पाइक जरूर देखने को मिल जाता है। रिसेंटली गाइस पॉल हेमन ने एक बहुत इंटरेस्टिंग कमेंट किया है Roman Reigns and Brock Lesnar की इस पूरी स्टोरी लाइन के बारे में, जो कि आप लोगों को सुनना चाहिए अच्छे से। अब देखो सब सारे लोग क्या सोच रहे थे कि कोडी रोड्स की स्टोरी है वो फिनिश होनी चाहिए रेसलमेनिया में, वो रोमन रेंस को हराएंगे, चैंपियन बनेंगे, रॉयल रंबल में आना, तो पूरा एक जो पैटर्न है स्टोरी का वो फॉलो हो रहा था। लेकिन अब क्योंकि वो हार गए हैं तो बहुत सारे लोगों को ऐसा लग रहा है, और उसमें मैं भी शामिल हूं, कि अब कोडी रोड्स का आगे क्या। लेकिन गाइस पॉल हेमन ने एक बहुत अच्छा नजरिया इसके बारे में दिखाया। वो ये कहते हैं कोडी रोड्स ने जैसा सोचा होगा उससे भी बड़ा सुपरस्टार बन के वो निकल के आया है, जबकि उसने चैंपियनशिप नहीं जीती है, और चैंपियनशिप जीतने से बेटर उसके साथ अभी हुआ है। कैसे? पॉल हेमन एक्सप्लेन करते हैं कि अगर कोडी रोड्स अभी जीत जाते तो फिर क्या उनकी स्टोरी फिनिश, कहानी खत्म। जो फैंस है हो सकता था कि अब उसमें कोडी रोड्स की स्टोरी में इतना इंटरेस्ट ना लेते, तो इस चीज़ को अभी रोका गया है और आगे जाके पॉल हेमन कुछ ऐसा हिंट करना चाह रहे हैं कि शायद हो सकता है। ये नहीं कहा पॉल हेमन ने कि भाई कोडी रोड्स जीत जाएंगे आगे जाके, लेकिन उन्होंने ये कहा कि अगर जीत जाते वो टाइटल तो फिर स्टोरी फिर आगे कहाँ जाती है, ये तो चीज़ यहीं पे एंड हो जाती है। और ये बहुत बढ़िया बात है, और इसीलिए जो अब कह रहे हैं कि भैया ये जो सारी चीज़ें वो बिल्ड होने वाली है आने वाले टाइम में, तो देखते हैं अब सीन यहाँ पे क्या बनता है। लेकिन पॉल हेमन की बात तो बिल्कुल सही है, ये इस बात से आप भी एग्री करते हो या फिर नहीं, कमेंट सेक्शन में आप लोग मुझे बता सकते हो। हम चलते हैं गाइस अपनी अगली स्टोरी की तरफ, और जेकब फाटू जो कि समोअन फैमिली से बिलोंग करते हैं, एमएलडब्ल्यू प्रमोशन के लिए वो काम करते हैं, उन्होंने उन्होंने एक ट्वीट किया जहां पर लिख रहे हैं रेसलमेनिया 42। अब इससे वो क्या कहना चाह रहे हैं, इससे शायद वही कहना चाह रहे हैं कि शायद वो भी मेन इवेंट करेंगे, लेकिन ये अभी उनका ना थोड़ा सा वो वाला ट्रायल पीरियड चल रहा है जहाँ पे डब्ल्यू डब्ल्यू उनके ऊपर नजर तो रख रही होगी कि भैया वो कहाँ कर रहे हैं, कैसा काम कर रहे हैं, सब बढ़िया चल रहा है फिर नहीं, क्योंकि डब्ल्यू डब्ल्यू खुद चाहेगी कि जो ब्लड लाइन वाली स्टोरी है अभी तो वो चलने वाली आने वाले टाइम में, क्योंकि सोलो सिकोवा जिस प्रोटेक्शन के साथ है पूरी, तो हो सकता है आने वाले टाइम में अगर डब्ल्यू डब्ल्यू मेंबर्स को ऐड करना चाहे तो उसमें जेकब फाटू एक नाम हो सकता है। और वैसे भी अब जो कैरेक्टर है मुझे लगता है सालों साल चलने वाला है डब्ल्यू डब्ल्यू में ट्राइबल चीफ का, तो शायद डब्ल्यू डब्ल्यू को इस तरफ भी ऐसे नजर जो है रखनी चाहिए कि आने वाले टाइम में किस सुपरस्टार की उनको कैसे जरूरत पड़ सकती है। एंडेवर को बिक चुकी है W W company, UFC W W combined होकर एंडेवर के अंडर हैं। अब गाइस जो एंडेवर है वो बड़ी स्मार्ट है, वो विंस मैकमैहन की कंट्रोवर्सीज के बारे में बात ही नहीं कर रही है कि क्या सारे पंगे हुए हैं, और इसके पीछे रीजन ये है कि वो ये नहीं चाहते कि जो multi billion dollar deal sign होने वाली है उसमें कोई भी पंगे आए। विंस मैकमैहन की कंट्रोवर्सी आपको पता ही है, वो जो स्कैंडल हुए थे उनके वाले, तो ये प्रॉब्लम हर जगह आ रही है। हालांकि विंस मैकमैहन ने इनडायरेक्टली एडमिट तो कर लिया इस बात को कि कैसे उन्होंने पर्सनली प्रोफेशनली काफ़ी सारी मिस्टेक की है और वो उस चीज़ को फील भी करते हैं, लेकिन हाँ ये एक ऐसी चीज़ है जिसे इस समय पूरी तरीके से अवॉइड करना चाहिए एंडेवर, और वो कर भी रही है क्योंकि वो नहीं चाहते क्योंकि पंगेबाजी हो जाए और फिर जो उनका ट्रांजैक्शन है उसमें कोई भी प्रॉब्लम आए। गेबल स्टीवसन गाइस परेशान हो गए हैं थोड़े से, और परेशान ऐसे हुए हैं कि उन्होंने जो ट्वीट भी किया था शायद परेशानी में आके उसको डिलीट भी कर दिया। जो उनका डिलीटेड ट्वीट है यहाँ पे वो लिखते हैं जस्ट वाना रेसल। अब गेबल स्टीवसन आपको पता है डब्ल्यू डब्ल्यू के साथ है, लेकिन वो डब्ल्यू डब्ल्यू में हमको देखने को मिलते नहीं है। एक टाइम पर ऐसे पता चला था कि भाई उनके लिए बहुत बड़े प्लान है, ट्रिपल एच के साथ रेसलमेनिया वाला मैच उनको मिलने वाला था, लेकिन फिर ट्रिपल एच को रिटायर होना पड़ गया अपने कार्डियक इवेंट की वजह से। तो गेबल स्टीवसन यहाँ पर शायद अपनी फ्रस्ट्रेशन निकाल रहे हैं, बट उन्होंने उस ट्वीट को डिलीट भी कर दिया। तो फिर इससे और लग रहा है कि ये ट्वीट उनका डब्ल्यू डब्ल्यू से रिलेटेड है, ऐसा नहीं है कि वो ओलंपिक्स वाली रेसलिंग या फिर वो जो दूसरी ट्रेडिशनल रेसलिंग होती है उसकी बात कर रहे हैं। देखते हैं फिर डब्ल्यू डब्ल्यू क्या करेगी गेबल स्टीवसन के साथ। फिलहाल तो उनकी कोई डायरेक्शन है नहीं ना उनके बारे में कोई अपडेट है। और गाइस हम चलते हैं हमारी आज की नेक्स्ट एंड फाइनल स्टोरी की तरफ, और पॉसिबल रेसलमेनिया थर्टी यानी रेसलमेनिया 40 का मेन इवेंट शायद मैं आपको बता सकता हूँ, या फिर रॉयल रंबल का विनर कौन होगा। तो इस समय जो बैटिंग ऑड्स हैं रॉयल रंबल अगले साल का जीतने के लिए, उसमें सबसे फेवरेट है सेथ रॉलिंस, उसके बाद नाम है गुंथर का, उसके नाम है बाद कोडी रोड्स का, and then Bobby Lashley, Solo Sikoa, last में रैंडी ओटन है। तो ये वो सुपरस्टार्स है जो कि रॉयल रंबल जीतने के लिए फेवरेट है। अगर आप लोग कह रहे हो कि ये क्या बोल रहा है भाई तू, रॉयल रंबल की बात अभी से कैसे हो रही है, तो अगेन बताना क्यों पड़ता है मुझे। लेकिन कोडी रोड्स के बारे में भी जब वो आए ही थे कंपनी के अंदर रेसलमेनिया में, उसके बाद से पता चल गया था कि रॉयल रंबल जीतने वाले हैं, रूमर्स आ गए थे और उन्होंने रॉयल रंबल जीत के मेन इवेंट कर भी लिया। तो फिर ये वाला सवाल बनता नहीं है। और लिस्ट में अभी जो सेथ रॉलिंस है वो टॉप पर है, तो क्या इसका मतलब ये है कि सेथ रॉलिंस रॉयल रंबल जीत के हराएंगे Roman Reigns को एट रेसलमेनिया? ये इंटरेस्टिंग होगा देखने के लिए। कोडी रोड्स का नंबर भी है यहाँ पे और गुंथर का भी है, तो सच में लिस्ट देख के तो लग रहा है कि हाँ ऐसा कुछ हो सकता है। बाकी देखते हैं डब्ल्यू डब्ल्यू ऐसा करेगी या फिर नहीं। बैठक की जो पूरी वीडियो है वो आ चुकी है, तो इसको भी आप जाके सुन सकते हो डिस्क्रिप्शन से, पॉडकास्ट एपिसोड सुन लो, मैचेस में क्या रेटिंग रही। ये वीडियो गाइस अगर आपको अच्छी लगी तो इसे like share subscribe notification bell को ऑन कर दो, and see you guys in my next video.